जिसने भी अपने आपको खर्च किया है गूगल पर सबसे ज़ादा उसी को लोगों ने सर्च किया है रिम डिफेंस अकेडमी की अनुभवी टीम के साथ अपनी तयारी को बहतर बनाने के लिए अभी डाउनलोड करें प्ले इस टोर से रिम डिफेंस अकेडमी एप नमस्कार आज अपन दोस्तों बात करेंगे राजास्थान पुलिस सब इस्पेक्टर न्यू विकेंसी की तैयारी आपको कैसे करनी है इसी करम में पहले मेरे लगातार वीडियो चल रहे हैं अगर आप लगातार देखते आ रहे हैं तो आज का वीडियो नेक्स्ट उसी कड़ी में होगा और जो बच्चे आज पहली बार चैनल पे हैं जो बच्चे आज मुझे पहली बार सुन रहे हैं वो अपना राजस्थान पुलिस में सब इंस्पेक्टर का सपना पूरा करने के लिए सबसे पहले तो चैनल को सबस्क्राइब कर सकते हैं और उसके बाद आज के इस वीडियो में हम जो डिसकस करने वाले हैं उसमें बहुत important चीज़ें हम डिसकस करेंगे पहली चीज पूरी परकिरिया की जानकारी इससे पहले वाले वीडियो में मैं कुछ काफी जानकारी आपको दे चुका हूँ पूरे प्रोसेस की आज भी मैं कुछ important चीज़ें आपको share करूँगा इसके बाद सबसे महतुपूर्ण चरण कौन सा है राजस्तान पुलिस समींस्पेक्टर में परिक्षा के तीन चरण होते हैं लिखित परिक्षा, फिजिकल और इंटर्व्यू इसमें से सबसे महतुपूर्ण कौन सा होता है उस पे अपन बात करेंगे उसके बाद पूरी तयारी के आपको योजना कैसे बनानी है किस तरह से आपको तयारी को करना है और उसके बाद गाइड का चुनाव क्यों आवस्यक है किस गाइड से आप तयारी कर सकते हो गाइड का मतलब यहां बुक से नहीं है गाइड का मतलब है जो आपको गाइड करने वाला है जिसके अनुसार आपको पूरी प्लानिंग करनी है और जो आपको लगातार मोटिवेट रखता है जो आपको लगातार दिसा निर्देश देता रहता है जिसके अनुसार आपको तयारी करनी है उस गाइड का आपके तयारी में क्या रोल रहेगा इसके बाद जो बच्चे पिछली बार किसी भी कारण से रह गए हैं चाए रिटन एक्जाम में रह गए चाए फिजिकल में रह गए चाए इंटर्वी में कॉल नहीं हो पाए चाए अब फाइनल मेरिट में रह सकते हैं उन सारे वच्चों के लिए उनकी एसफलता का क्या कारण होता है उसको पता करने में भी आपकी हेल्प करने की कोशिज करूँगा और उसका क्या रोल रहता है तो इन सारी चीजों पर आज अपन डिसकस करेंगे राजस्तान पुलिस सभी स्प्रेक्टर के लिए आप मेरे साथ लगातार तैयारी कर रहे हैं मेरी भी जिम्मेवारी और बढ़ जाती है कि मैं भी आपको हर उस छोटी-छोटी चीज के बारे में बताता रहूँ हर वो चीज आप तक पहुँचा हूँ जिसकी आपको जरुवत है जिससे आप में ये 10-12 मिनिट का वीडियो देखके जोस रहें और आप लगातार अपनी तैयारी कर सकें बीच में आप में आलस नहीं आए और इसलिए ये वीडियो मेरे लगातार है और आपको भी इनका पूरा फाइदा लेना है पूरे 10-12 गंटे पढ़ाई के दोरान अगर आप मुझे 10-12 मिनिट अगर रोज देंगे 10-12 मिनिट अगर आप मुझे देंगे तो आपकी पढ़ाई की जो स्पीड है वो डबल होगी देखना क्योंकि जब तक हमें छोटी-छोटी चीजों के डाउट्स दिमाग में रहते हैं तब तक हमारी तैयारी को हम अच्छा नहीं कर सकते तब तक हम अच्छे से तैयारी अपनी नहीं कर सकते तो सबसे पहले बात करते हैं अपन पूरी परकिर्या की तो पूरा जो प्रोसेस हैं उसमें कल वाले वीडियो में मैं लगबग सारी चीज़े आपको बता चुका हूँ कि इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, फिजिकल स्टेंडर्ड क्या होता है, इंटर्व्यू में कितने मार्क्स का होता है ये सारी चीज़े मैंने बता दी थी बट इसके बाद भी कुछ चीज़े और रह जाती हैं वो भी आपको समझने की जरुरत है जैसे ही आप ओनलाइन आवेदन करते हैं, उसके बाद में सबसे पहले आपका रिटन एक्जाम होता है रिटन एक्जाम है वो 400 नमर का होगा और उसमें दो पेपर होते हैं बहुत ही इंपोर्टेंट हैं और दोनों पेपर में से आपको कौन से पेपर पे ज़्यादा जोर देना है ये चीज में आपको समझाना चाहूंगा कि आपको समसे ज़्यादा जो जोर देना है वो हिंदी वाले पेपर पे देना है दोनों ही पेपर के अंदर शे हिंदी वाला पेपर important इसलिए है कि उसमें एक ही subject सामिल किया गया है और क्यूशन सो होंगे शिरफ हिंदी हिंदी के सो क्यूशन होना बहुत बड़ी बात है और इसमें जो score होता है वो भी बहुत अच्छा किया जा सकता है जीके वाले पार्ट पे चाहिए आप कितनी भी मेनत कर लेना उसमें एक तो बहुत बड़ा lengthy syllabus है कम से कम 10 subject उसमें बड़े बड़े दिये हुए है और दूसरी चीज उसमें paper का कोई idea नहीं होता है कि कहां से क्या पूछ लिया जाएगा तो उस पे आपको उतना ही time देना है जितना उसको जरुत है आपको हिंदी सबसे पहले बहुत अच्छी करनी है अगर सब इस्पेक्टर बनना है कम से कम 98-99 क्यूसन आपके सही होने चीए इस तनी इस तरह की आपको तयारी करनी है हिंदी की तयारी आपको कैसे करनी है वीडियो आपको description में मिल जाएंगी सर्च करके भी अगर आप देखोगे तो काफी वीडियो पहले से strategy वाले हैं जिसमें हिंदी की तयारी कैसे करनी है दूसरी paper की तयारी कैसे करनी है सलेबस क्या होगा ये सारे वीडियो आपको वहां से मिल जाएंगी तो ये आपको तयारी करते समय बहुत ध्यान रखने की जरुरत है इसके बाद में दूसरी जो ध्यान रखने वाली बात है वो है कि आपको पूरी प्लानिंग जरूर रखनी है आपको जो second वाला part है उसमें जो part आपका अच्छा है उसको और अच्छा बनाने की कोशिस करो क्योंकि हम कई बार क्या होता है किसी एक part को छोड़ देते हैं कि इसमें से तो 5 सी क्यों सनाएंगी इसमें से तो 10 सी क्यों सनाएंगी तो किसी भी part को आपको एक तो छोड़ना नहीं है और जो आपका अच्छा है उसको और अच्छा करने की कोशिस करना है बहुत से बच्चों के साथ पिछली बार ऐसा हुआ है हिंदी में बहुत अच्छे नमर है लेकिन GK और GS वाले पेपर में 40% मार्क्स नहीं हो पाए 36% मार्क्स नहीं हो पाए और उसकी बज़े से पूरी मेनत पे पानी फिर गया तो इस चीज का भी दोस्तों आपको बहुत ध्यान रखने की जरुरत है कि आपको किस तरह से अपनी तैयारी करनी है कि दोनों पेपर में कम से कम 40% मार्क्स क्रोस कर पाए नहीं तो पूरी मेनत हमारी बेकार हो जाती है इसके बाद जैसे जो फिजिकल क्वालिफाई कर पाते है यानि कि आदे बच्चे निरास हो जाते है शिरफ रिटन एक्जाम में मेनत करके इतनी साल की मेनत करके और उसके बाद भी फिजिकल नहीं करने वाले बच्चों की संक्या आदी होती इसका मतलब है कि वो अच्छे से पहले से तैयारी की अपनी प्लानिंग नहीं करते हैं उनको confidence अपने उपर या तो होता नहीं है या फिर वो डर जाते हैं जिसकी वज़े से उनको निरास होना पड़ता है तो वो चीज आपको पहले से दिमाख में आपको रखना है इसके बाद जो बच्चे फिजिकल क्वालिफाई करते हैं फिर शे मेरिट बनती है और फिर शे मेरिट बनने के बाद में फिर क्या होगा कि आपको तीन गुना बच्चों को शिरफ इंटर्व्यू के लिए कॉल होता है तो एक बार शुरुआत करने के बाद में बीच में किसी भी इस्तर के उपर आपको आलस अपने अंदर नहीं लाना है लगातार तैयारी करते रहना है और याद रखना जिसने भी अपने आपको खर्च किया है गूगल पर सबसे ज़्यादा उसी को लोगों ने सर्च किया है तो आपको भी अपनी किम्बत अगर बढ़ानी है अगर सब इंस्पेक्टर में सामिल होना है तो अपने आपको खर्च करना पड़ेगा अपने आपको मेहनती बनाना पड़ेगा इसके बाद में सबसे महतुपूर्ण चर्ण कोन सा है तीनों चर्ण पे अपन बात कर रहे हैं रिटन एक्जाम, फिजिकल और इंटर्व्यू वैसे तो तीनों ही चर्ण हैं वो अपने अपने इस तरफे बहुत इंपोर्टेंट है जो बच्चे रिटन एक्जाम में अगर ऐसा फल हो गए तो उनके लिए रिटन एक्जाम बहुत इंपोर्टेंट चर्ण हो गया जो फिजिकल में रह गए तो उनके लिए फिजिकल बहुत इंपोर्टेंट हो गया और जो इंटर्यू में रह गए उनके लिए इंटर्यू भी बहुत important हो गया और हर एक के अलग-लग marks होते हैं 400 नमर का return होता है, 100 नमर का physical होता है, 50 नमर का interview होता है एक-एक number बहुत important है बट कहीं न कहीं हमें new मजबूत करने की जरूरत है हमें base मजबूत करने की ज़रुत है और सब इस्पेक्टर की exam में जो base होगा वो आपका return exam होता है अगर return में आपका अच्छा score है तो physical पास पास होते ही आप interview में पहुँच जाते हैं physical के अंदर 100 में से 50 नमरी लाने हैं और वो भी final merit में सामिल नहीं होते हैं बहार निकल जाते हैं तो अगर return आपका बहुत अच्छा है तो आपको physical में सिरफ 50 नमर लाने से काम चल सकता है और return आपका बहुत अच्छा है तो interview में भी आपको minimum mark सिरफ 36% लाने से भी आप finally sub inspector बन सकते हैं तो इसलिए जो सबसे महतोपूर्ण जो चरण है महतोपूर्ण जो stage है वो आपका return exam है और उसका पच्छतावा बच्चों को हमेशा रहता है जिनका return कमजोर रह जाता है वो आगे चल के और जब निरास होते हैं पता चलता है कि अगर return में थोड़े से अच्छी तयारी और कर ली होती तो हम भी sub inspector होते ये आपकी life में भी हो सकता है आपको भी इसके लिए एक word होता है कास वो यूज करना पढ़ सकता है कि कास में थोड़ा सा और द्हान देता कास में थोड़ा सा और पढ़ लेता कास में थोड़े दिन पहले तयारी शुरू कर देता तो मैं भी sub inspector होता तो ऐसे इस्तिति आपकी life में नहीं आए इसी के लिए मैं आपको लगातार ये चीज़े बता रहा हूँ कि आप अपनी तयारी फड़ावट शुरू कर दीजिए vacancy का इंतजार किये बिना अब इसके बाद में पूरे तयारी की योजना आपको कैसे करनी है तो ये आप पर depend करता है कि आपको तयारी कैसे करनी है आपको तयारी कैसे करनी है का मतलब यह है कि अगर आपने एक बार coaching ले रखी है offline अगर आपने coaching कभी लिया है तो आपको बार-बार offline coachings के चकर में नहीं पढ़ना है coachings से selection नहीं होते हैं आप जितना पढ़ेंगे न वो ज़्यादा important है जो time आप offline coaching में 4-5 गंटे का देते हैं उसकी बजाए आप 4-5 गंटे self पढ़िए अगर आपने पहले coaching ले रखी है अगर आपने coaching नहीं ले रखी है तो आपको एक बार अच्छे institute से coaching लेना है पढ़ने के लिए आपको हर जगे teacher मिल जाएंगे लेकिन आपको coaching वहां से लेना है जहां आपको लगातार motivate किया जाता हो जहां लगातार आपके उपर दवाव बनाया जाता हो पढ़ाई करने के लिए पढ़ने के लिए और वहां से आपको तयारी एक बार अच्छे से करनी है return exam के लिए और उसके बाद में फिर आगे आप दीरे-दीरे अपनी physical तयारी भी शुरू कर दीजिए जैसे जैसे आपको पता चलता है कि आपकी इस्तिति क्या है physical standard क्या है और आप कहां तक उसको पूरा कर पाएंगे कितना उसमें समय लगेगा वो चीज भी आप अपनी planning में जरूर शामिल करिए बहुत से बच्चे हैं जो सिरफ written exam के पीछे रह जाते हैं और physical में ध्यान नहीं देते हैं बाद में 50% बच्चों को written exam से वापस निरास होना पड़ता है physical के दोरान तो physical के लिए भी और इसी तरह से इंटर्यू की तयारी भी आपको कैसे करनी है उस पे भी आप लगातार ध्यान रखी अगर आप लगातार इस चैनल पर हैं और मुझे आश्रिये बताते हुए कि बहुत से बच्चे मेरे ऐसे student हैं जो सारे वीडियो देखते हैं चाए physical का है चाए written का है चाए इंटर्यू का वीडियो है उसको भी देखते हैं जिससे की उनके दिमाग में वो सारी चीज़े आगाती हैं जो एक sub-inspector बनने के लिए आवश्यक है तो आप भी ऐसा कर सकते हैं और आप भी अपनी तयारी तीनों लेवल की एक साथ कर सकते हैं जो बच्चे offline तयारी नहीं कर सकते हैं वो बच्चे किसी भी अच्छे institute का online course purchase करके भी आप अपनी तयारी को regular बना सकते हैं अच्छी faculties से आप subject अपने अच्छे से तयार करिए knowledge इकटा करिए दिमाग में और हर चीज को हर concept को clear करते हैं चलिए जिससे आप अच्छा score कर सकें आज कल return exam का जो pattern है वो काफी बदल चुका है direct questions बहुत कम पुछे जाते हैं concept basis questions काफी पुछे जाने लग गए हैं तो आप भी अपने subject को अच्छे से तयार करिए वो आप online भी कर सकते हैं और अगर आपने online भी कर रखा है offline भी पहले कर रखा है तो आप self study library में या घर में बैठ के भी अपनी तयारी कर सकते हैं तो उसके लिए भी आप अपनी planning जरूर करिए बट सारे बच्चों के लिए एक जैसी planning नहीं हो सकती मैं अगर आपको planning करके बताऊ वो आपके काम की नहीं है मैं अगर आपको time table बताऊं तो वो आपके काम का नहीं है आपको अपनी planning खुद को करनी है कि आपको तयारी कैसे करनी है तीनों level की उसकी पूरी planning कर सकते हैं मदद आपको अगर किसी भी परकार की चाहिए तो आप मेरी मदद ले सकते हैं करके आप पूछ सकते हैं कि आपको किस मदद की जरूरत है किस तरह से आपको help चीए इसके बाद guide का चुनाव आवस्यत का यह बहुत important है किसी भी competition की exam की त्यारी करने वाले बच्चे के लिए एक उसकी life में कोई ना कोई आदमी ऐसा होना चीए जो उसको लगातार motivate करने के साथ साथ उसको यह भी बताए कि आपको अब क्या करना है अब किन चीजों का ध्यान रखना है अब क्या क्या आपको follow करना है और वो एक हर आदमी को इसकी जरुरत पड़ती है अगर मैं भी यह काम कर रहा हूं इस line में तो मुझे भी कोई न कोई गाइड करने वाला है मुझे भी कोई न कोई मेरा भी कोई न कोई गुरू है जिससे मैं रोज सीखता हूं जिसके वीडियो में रोज देखता हूं जिससे मैं रोज सला लेता हूं ऐसे ही आपको भी अपनी तयारी के अंदर एक guide चुननना बहुत जरूरी है जो आपके लिए motivation का भी काम करें और आपको सई दिशा दिखाए अब वो कोई भी हो सकता है आपके परिवार का कोई member हो सकता है आपका कोई relative हो सकता है किसी teacher से आप जुड़ सकते हैं और उससे आप लगातार उसके contact में रहिए और लगातार उससे सला लीजिए जिससे की आप भी final तक पहुँच पाए क्योंकि दोस्तों competition का जो सफर है उसमें कई बार आदमी चलते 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 उसको पता भी नहीं चलता है और कब वो आलस ही हो जाता है कब उसके अंदर आलस आ जाता है कब वो रास्ते से बटक जाता है ये पता भी नहीं चलता है बहुत से बच्चे चलना शुरू करते हैं यानि कि बहुत से बच्चे तयारी करना शुरू करते हैं बड़े जोस में होते हैं लेकिन वो जोस दीरे दीरे कम होता जाता है उस पे आपको जरूर ध्यान रखिए और उसी के लिए इस गाइड की जरुत पड़ेगी ये गाइड का चुनाव आपको इसी लिए करना है और इसके बाद ऐसा फलता के कारणों का पता लगाना पता करना ये भी बहुत और जिस दिन 869 वेकेंशी आई कई बच्चे दो मेरे पास ऐसे आए कि सर मुझे लास्ट चांस मिला है एज में जो तीन साल की छूट मिली है इसकी वज़े से मैं भी फोरम अप्लाई कर सकता हूं मैं भी सब इंस्पेक्टर का एक्जाम दूँगा लेकिन वो थोड़े दिन से आप फिजिकल में फैल हुए है पिछली बार किसी भी कारण से अगर आप इंटर्वु को लिए हो पाए है तो सबसे पहले अपने उन कारणों पर विचार करिए अगर आप अपना तरीका नहीं बदलते हैं तो फिर से आपको वही रिजल्ट मिलेगा जो अब तक मिलता आ तो सबसे पहले आपको अपनी हार के कारणों पर विचलेशन करना है कि आप एक बार अच्छे से अपने विचार अपने कागज पर लिख लीजे कि क्या क्या कारण थे जिसकी वज़े से मैं फाइनल नहीं बन पाया क्योंकि हर ग्रेजुएट बच्चे में वो सारी पावर् करेंगे तब तक आप उसमें सुधार नहीं कर सकते तो पहले न कारणों का पता लगाईए सुधार करने के लिए सुधार करूस्वीकार करें और फिर उन पर काम करें डिस्से कि आपको इस बार निराश नहीं होना पड़े। hvad मैं आपको बता दू मेरे बहुत से student जो मेरे touch में है लगातार उन्होंने अपने life change किये मुझे कई बार call करते हैं कई बार message करते हैं कई बार आप भी comment देखते होंगे जो बच्चे बिलकुल भी पढ़ाई नहीं कर पाते थे वो बच्चे भी लगातार पढ़ाई कर रहे हैं और वो इसलिए कर रहे हैं कि उनको एक सई दिशा मिली है आप भी अगर मेरे विचारों से कही ना कही अगर संतुस्त होते हैं अगर आप में भी एक बार अगर वो जो साता है मेरी आवाज सुनके या हमारे वीडियो देखके तो आप लगातार इसको जारी रखिए अगर आ रहे का काम ओल्रेडी करते हैं जो नहीं करते हैं वो भी एक बार विचार करिए कुछ तो इतने कंजूस होते हैं कि लाइक का बटन भी दवाने में उनको यह लगता है कि लाइक भी मैं क्यों करूं अभी भी बहुत से बच्चों ने लाइक नहीं किया और यहां तक वीडिय का होने वाला है इसको फड़ाफट दोलाग का कर दीजिए अभी तक भी अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए और सयोग करिए दूसरों तक पहुंचा के इस वीडियो को कि वो भी अपने परिवार में सामिल हो आज के लिए इतना ही जैहिन ठे क्यों दनेवाद रिम डिफेंस अकेडमी की अनुभावी टीम के साथ अपनी तयारी को बैतर बनाने के लिए अभी डाउनलोड करें प्ले स्टोर से रिम डिफेंस अकेडमी एप